Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है whenthediameterofawireisdoubled। Okay बच्चों, तो देखिए जब भी diameter का क्वेश्चन आता है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में जब भी diameter से रिलेट करता है रेजिस्टेंस को या रेडियस से रिलेट करता है, तो फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक। ये देखिए R one by R two is equals to radius से रिलेट करेगा तो आर टू का स्क्वायर अपॉन आर वन का स्क्वायर, ठीक। और R one by R two, R one और are to क्या है, आर वन क्या है, ओल्ड रेजिस्टेंस यानी कि जितना रेजिस्टेंस पहले था, और are to क्या है, न्यू रेजिस्टेंस, ठीक है। आर टू क्या है, जो न्यू रेडियस है, और आर वन क्या है, जो प्रीवियस रेडियस है। इसी तरीके से R one by R two diameter से भी ये रिलेशन है, D two square by D one square, ठीक है ना। तो अभी diameter की बात कर रहे हैं तो हम ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे यहाँ पर, करेक्ट। ये मैंने आपको कई बार बताया, अगर आप फॉलो करते होंगे चैनल को तो आपको बहुत अच्छी तरीके से पता होगा। कह रहा है कि when the diameter of the wire is double, मतलब समझो बच्चों डायग्राम भी मैं बना लेता हूँ। ये एक wire था, ठीक, और इस wire की लेंथ वेंथ नहीं चेंज करी, जितना लेंथ पहले था उतना ही अभी भी है, बट पहले diameter कितना था, डी वन था, अब diameter double कर दिया है, ये देखिए अब diameter क्या कर दिया है, double कर दिया है, तो diameter double कर दिया है, ठीक। तो इसका रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, सोचो रेजिस्टेंस क्या करना है अब इसमें, सीधे ये वाला फॉर्मूला लगा दो, पता चल जाएगा आपको, ठीक। तो सपोज डी वन की वैल्यू को आपने क्या मान लिया, एक्स मान लिया, ठीक है। पहले diameter कितना था, एक्स, अब डी टू diameter कितना हो जाएगा, टू एक्स, क्योंकि diameter double कर दिया, ठीक है ना। रख दो इस फॉर्मूले में, क्या हो जाएगा यहाँ से, इसका रेजिस्टेंस आर वन है और इसका है are to, correct. तो R one by R two, R one by R two यानी कि न्यू रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा ये आपको निकालना है, ठीक। तो R one by R two is equals to क्या होता है, डी टू का स्क्वायर बाय डी वन का स्क्वायर, करेक्ट। रख दीजिए, यहां से क्या आ जाएगा, R one by R two is equals to D two की जगह आप क्या रखोगे, टू एक्स, तो डी टू की जगह हम रखेंगे two x, so two x का square divided by D one, D one की जगह क्या रखोगे, एक्स, और स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। Now यहां से क्या आ जाएगा, R one by R two is equals to, अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, ये स्क्वायर टू के ऊपर लगेगा, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, ये स्क्वायर एक्स के ऊपर लगेगा, एक्स का स्क्वायर कितना होता है एक्स स्क्वायर, डिवाइडेड बाय ये स्क्वायर एक्स के ऊपर लगेगा तो एक्स स्क्वायर, यहां से एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो R one by R two is equals to ऊपर फोर बच जाएगा, नीचे कुछ नहीं तो वन बचेगा। अब इसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, क्योंकि आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, are to की, यानी कि न्यू रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा ना, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे R one into one R one और four into R two four R two, so four into R two is equals to four into R two is equals to R one into one R one, और यहाँ से are to की वैल्यू निकालोगे, सो ये फोर जाके उधर डिवाइड करेगा R one by four, R one by four का मतलब होता है one by four R one, one by four times R one, ठीक। तो जो न्यू रेजिस्टेंस है are to वो क्या हो गया, one by fourth of the previous one, ठीक है। तो diameter को double करने से रेजिस्टेंस वन बाय फोर्थ हो गया, correct. So option D is the correct option, ठीक है स्टूडेंट्स, कर लीजिए।